Good morning friends, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel study with ravi thakur पर। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे ईडियम्स और फ्रेजेस का पार्ट 46। तो चलिए शुरुआत करते हैं। पहला ईडियम है see eye to eye. See eye to eye, इसका मतलब होता है किसी के साथ किसी की बात पर पूरी तरह से सहमत होना, किसी से मेल खाना, पूरी तरह से सहमति जताना किसी के साथ, उसको बोला जाता है। किसी बात को लेकर या किसी स्थिति को लेकर, किसी काम को लेकर सहमति जताना किसी से, उसको बोला जाता है see eye to eye. To think in the same way, that is called see eye to eye. Next idiom है पुट अक्रॉस। पुट अक्रॉस, इसका मतलब होता है विचारों, अपनी विचारों या फिर भावनाओं का सफलतापूर्वक दूसरे के पास पहुंचाना, उसको कम्युनिकेट करना, उसका अपने विचारों या फिर अपने भावनाओं को, अपने संदेश को जो हम देना चाहते हैं उसका सफलतापूर्वक दूसरों के पास पहुंचाना, कम्युनिकेट करना, उसको, उसको बोला जाता है put across. To communicate your ideas, feelings successfully, that is called put across. Next idiom है to have second thoughts. To have second thoughts, इसका मतलब होता है किसी भी काम के लिए या किसी भी बात पर एक बार फिर से विचार विमर्श करना, या फिर हम बोल सकते हैं सोच विचार में पड़ जाना। टू रिकंसीडर, किसी चीज को एक बार से पुनः विचार करना, that is called to have second thoughts. Next idiom है not my cup of tea. Not my cup of tea, इसका मतलब होता है हमें कोई काम जो हमें कोई काम या कोई भी व्यक्ति जो हमें पसंद ना हो, जिस, जिसमें, जिस भी काम में या जिस व्यक्ति में हमें, हमें बिल्कुल भी रुचि ना हो, ऐसी चीज़ को बोला जाता है, ऐसे व्यक्ति को बोला जाता है not my cup of tea, जिस भी काम में हमें बिल्कुल भी रुचि ना हो। Not what somebody likes और interested in, that is called not my cup of tea. Next idiom है to break the ice. To break the ice, इसका मतलब होता है किसी विषय पर अपनी चुप्पी तोड़ना, बोलना, या फिर हम बोल सकते हैं कोई दो ग्रुप है या कोई दो व्यक्ति है, उनके बीच बातचीत बिल्कुल बंद है और दोबारा से बातचीत चालू हो जाना, दोबारा से वार्तालाप जो डिस्कशन है वो उनके बीच में बोलचाल शुरू हो जाना, उस सिचुएशन को बोला जाता है to break the ice. To start a conversation again, that is called to break the ice. Next, to eat a humble pie.
To eat a humble pie, इसका मतलब होता है अपने द्वारा की गई गलती की बड़ी विनम्रतापूर्वक माफी मांग लेना, उसको बोला जाता है to eat a humble pie. To say or show sorry for a mistake that one one made, that is called to eat a humble pie. Next idiom है to add to add fuel to fire. To add fuel to fire, इसका मतलब होता है कोई समस्या है, कोई प्रॉब्लम है, कोई कठिनाई है, उसको और ज़्यादा बढ़ा देना, आग में घी डालने वाला काम करना, हालत को और ज़्यादा बद से बदतर बना देना, तो उसको बोला जाएगा ईडियम में to add fuel to fire, to worsen the matter, that is called to add fuel to fire. Next idiom है to burn one's fingers. To burn one's fingers, इसका मतलब होता है अपने आप को किसी कठिनाई में, किसी मुसीबत में, किसी प्रॉब्लम में डाल देना खुद को, उसको बोला जाता है to burn one's fingers, to get physically hurt. Next idiom है at the eleventh hour. At the eleventh hour, इसका मतलब होता है कोई भी काम, कोई भी जो प्रोसेस है, कोई भी क्रिया है, कोई भी काम है, उसको बिल्कुल अंतिम क्षणों में करना, बिल्कुल लास्ट उसकी डेडलाइन है उसके अंतिम समय में कर, अंतिम समय पर करना, उसको बोला जाता है एट द इलेवेंथ आवर, बिल्कुल एकदम अंतिम क्षण में, एट द लास्ट मोमेंट। और इस पार्ट का लास्ट इडियम है to feel like a fish out of water. To feel like a fish out of water, इसका मतलब होता है अपने आप को किसी कठिनाई में पाना, असुविधाजनक स्थिति में पाना, उसको बोला अनकंफर्टेबल फील करना या अनकंफर्टेबल सिचुएशन होना किसी के लिए कोई, उसको बोला जाता है to feel like a fish out of water. जैसे पानी से मछली को बाहर निकाल देंगे तो क्या होगा, वो प्रॉब्लम फील करेगी ना, मर जाएगी ना, तो उसी सेंस में इसका यूज हुआ है। असुविधा, असुविधाजनक अनकंफर्टेबल जो स्थिति को, स्थिति को दिखाने के लिए इसका यूज किया जाता है to feel like a fish out of water. तो ये इस पार्ट का लास्ट इडियम था। मिलते हैं पार्ट 47 के साथ। यदि आपको वीडियो हेल्पफुल लगा हो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो इस पार्ट में इतना ही। Thank you, thanks for watching.